Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में पढ़ेंगे कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड या डेटिव कोवलेंट बॉन्ड भी कहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी डेफिनेशन दे ले। अ कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड या dative covalent bond is a covalent bond that forms when both electrons comes from same atom. इसको मैं अपनी वर्ड में बता देता हूँ कि इसमें होता क्या है कि जैसा कि एक एटम ए है, दूसरा एटम बी है। आमतौर पे जो बॉन्ड होता है इस तरह दोनों एटम्स के दरमियान एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से या ये एटम उसको देता है और इस तरह उनके दरमियान बॉन्ड बनता है, जैसे कि आयनिक और कोवलेंट। लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज होती है। इसमें क्या होता है कि ये ए एटम है, ये बी एटम है, इनके दरमियान ये जो बॉन्ड बनना है ना, ये वाला बॉन्ड है, ये वाला, ये दो इलेक्ट्रॉन के मिलने से बना, लेकिन दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन इस एटम के ए के, ये दोनों के दोनों ए ने ही दिए तो इनके दरमियान बॉन्ड बना है। दूसरा एटम जो होता है उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं होता। जैसे कि यहाँ पे हम एक एग्जांपल सॉल्व करते हैं, जैसे कि हमारे पास है पेयर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, और जितने इलेक्ट्रॉन देने हैं वो डोनर होता है और जितने इलेक्ट्रॉन लेने हैं वो एक्सेप्टर होता है। जैसे कि एक एग्जांपल मैं करवा देता हूँ, एन एच थ्री की बात करें ना, एन आई थ्री के पास इस तरह एक लोन पेयर है और दूसरा एच पॉजिटिव इसके पास आता है जिसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो ये लोन पेयर जैसे ही इसको डोनेट करेगा तो क्या होगा कि एन एच फोर बन जाएगा इस तरह, ठीक होगा जी, एन एच फोर बन जाएगा, पहले एन एच थ्री था। तो ये जो बॉन्ड है ना, ये, ये शो कर रहा है कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड को, और कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड को एरो के साइन से शो करते हैं। और जिस साइड से इसकी दुम होती है यानी कि टेल होती है वो होती है मतलब कि डोनेटिंग साइड कि इसने देने हैं, और जिस साइड पे एरो होता है वो उस एटम की तरफ होता है जिसने इलेक्ट्रॉन इससे लिए हैं, ठीक हो गया। तो देने वाले को हम कहते हैं डोनर और लेने वाले को कहते हैं एक्सेप्टर। अमोनियम आयन जो होता है एन एच फोर पॉजिटिव, इसमें एक कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड होता है। इसी तरह एच थ्री ओ पॉजिटिव जो है ये भी इसकी एग्जांपल है, इसमें दो कोवलेंट बॉन्ड हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो कोवलेंट बॉन्ड हो गए और इनमें से एक ये वाला जो बॉन्ड है ये होता है कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड, जिसमें यानी कि ये वाला जो बॉन्ड है ना, ये दोनों एटम इस तरह ऑक्सीजन जो लोन पेयर था ना उसने डोनेट किया तब ये बॉन्ड बना है। तो ये वो बॉन्ड होता है जिसमें एक एटम अपना लोन पेयर दूसरे एटम को डोनेट करता है और उसके नतीजे में बनने वाले बॉन्ड को बोलते हैं कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है आप लोगों को कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड की समझ आ गई है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज़।